हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मध्यकालीन भारत के इतिहास की सीरीज में मैं विजय एक बार फिर आपका बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों आप सब? उम्मीद करता हूं सब बहुत मस्त होंगे। देखो, शेरशाह सूरी को हम पढ़ रहे थे, मुगल काल स्टार्ट किया था लेकिन हुमायूं चला नहीं पाया सल्तनत को, और मुगल काल के बीच में अचानक से सल्तनत काल शुरू हो गया। तो देखो हुआ क्या था, हुआ यह था कि अफगान इस बात को नहीं भूल पा रहे थे कि भाई दिल्ली पर कभी हमारा कब्जा था, कभी हमारा शासन चलता था। उनको बार बार ये याद सता रही थी। और अफगान मुगलों के सबसे बड़े विरोधी थे। और शेर खां तो ये कसम खाकर बैठा था कि एक दिन अगर किस्मत ने मेरा साथ दिया तो एक दिन मुगलों को मैं हिंदुस्तान से बाहर खदेड़ दूंगा। और हुमायूं को उसने 1540 कन्नौज बेलग्राम के निर्णायक युद्ध में बुरी तरह से परास्त किया और उसे हिंदुस्तान से बाहर शरण लेने के लिए मजबूर कर दिया। और 1540 में शेरशाह सूरी के नाम से बादशाह की उपाधि ली। देखो, शेरशाह सूरी का शासन प्रशासन, साम्राज्य विस्तार, खासकर उसकी मालवा नीति और बंगाल की नीति और उसका जो हम कहते हैं आगा आवागमन सिस्टम जो था, यानी कि आने जाने का जो, जैसे रास्ते की बात करें तो रास्ते उसने बनवाए जिसमें जीटी रोड है, ये सब बहुत बड़ा विषय है, इनको हम एक साथ नहीं पढ़ सकते, इसलिए अलग-अलग क्लास में पढ़ रहे हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपके साथ बहुत डिटेल में शेरशाह सूरी के प्रारंभिक जीवन और उसके संघर्ष को डिस्कस किया है। आज की इस क्लास में हम शेरशाह सूरी के साम्राज्य विस्तार और उसके उत्तराधिकारियों को पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। देखो, साम्राज्य विस्तार से शुरू करते हैं। साम्राज्य विस्तार, ठीक है, एम्पायर एक्सपेंडिशन। अब इसमें हुआ क्या कि भाई शेरशाह सूरी बन गया सुल्तान और बहुत महत्वाकांक्षी सुल्तान था, बहुत मेहनत की थी उसने। ये कहना कि हिंदू और मुसलमान, कि भाई शेरशाह एक सूरी एक मुसलमान था और हम हिंदू हैं, हम उससे सीख नहीं ले सकते। मेहनत की सीख और कैसे अपने आप को स्ट्रिक्ट रखा जाता है, ये सीख आप शेरशाह सूरी से ले सकते हैं। कमाल का व्यक्ति था वो इस मामले में। शेरशाह सूरी साम्राज्य विस्तार में बंगाल से लेकर पेशावर तक पूरा उत्तर भारत जीत लेता है, जिसमें गुजरात शामिल है, पेशावर शामिल है, सिंध शामिल है, मुल्तान शामिल है, ऊपर कश्मीर छोड़ दे और नीचे दक्षिण भारत। तो मोहम्मद बिन तुगलक के बाद सबसे बड़ा अब तक का जो शासन प्रशासन है वो किसके पास है? वो है शेरशाह सूरी के पास। देखो आप, जिस समय साम्राज्य विस्तार करने के लिए शेरशाह सूरी निकला है उस समय भारत की हालत क्या है। देखो, गुजरात ये तो मुगलों के अधीन आ गया था, लेकिन शेरशाह सूरी ने ही एक व्यक्ति को भेजा था जो विद्रोह कर देता है, ठीक है। मालवा, इस समय मारवाड़ इंपॉर्टेंट है, मेवाड़ की हालत खराब है, ठीक है। और एक है मेड़ता, राजस्थान के ये तीन स्टेट्स हैं। दिल्ली आगरा में तो खुद अपना शेरशाह सूरी है और बंगाल, ठीक। और इसके बाद आ जाएं हम चुनारगढ़, ये महत्वपूर्ण स्टेट्स हैं, जौनपुर, सिंध और मुल्तान, और उत्तर पश्चिम में गखर प्रदेश, ठीक है। देखो आप, गखर प्रदेश, मेवाड़, मेड़ता, सिंध, मुल्तान, गुजरात, मालवा, चुनारगढ़, बंगाल और भी बहुत सारे स्टेट्स शेरशाह सूरी की सल्तनत में थे। अब शेरशाह सूरी ने सुल्तान की उपाधि तो ले ली है और हुमायूं इस समय ईरान में है, तो हुमायूं भाग रहा है। देखो, चौसा के युद्ध से शुरू होती है शेरशाह सूरी के साम्राज्य विस्तार की कहानी, और कन्नौज बिलग्राम पर 1540, कन्नौज बिलग्राम पर उसकी निर्णायक विजय के बाद उसने आगरा और दिल्ली पर कब्जा कर लिया। तो चौसा, कन्नौज, इन पर तो कब्जा हो चुका है और उसके बाद दिल्ली और आगरा पर भी ये कब्जा कर चुका है, ठीक है। और हुमायूं यहाँ से भागा है, भागकर वो आया था अमरकोट के राजा बीरसाल के यहाँ, जहाँ पर 15 मार्च 1542 को एक बालक का जन्म हुआ था जो आगे चलकर अकबर बनेगा, ठीक है। और अकबर का बाप हुमायूं ही था, जो आजकल सोशल मीडिया पे हर कुछ बताते हैं, आप उस पर ध्यान ना दें, ठीक है। अब देखो हुआ क्या, तो एक व्यक्ति भाग रहा है, उसके पीछे हुमायूं के पीछे शेरशाह सूरी ने अपने बड़े लड़के कुतुब खां को एक सेना के साथ भेजा है कि जहां हुमायूं मिले उसको मार डालो। तो हुमायूं भागकर आया सबसे पहले अमरकोट के राजा बीरसाल के यहाँ। तो बीरसाल ने उनको कहा कि भैया जाओ यहाँ से, नहीं तो शेरशाह सूरी अटैक कर देगा। तो हुमायूं यहाँ से भागकर गया कामरान के पास। कामरान कांधार का शासक था इस समय, लेकिन उसने भी धोखा दे दिया। वहां से भागकर वो ईरान गया। ये सब लास्ट क्लास की घटना है। उसके बाद क्या हुआ देखो, जो अपना शेरशाह सूरी है उसके साम्राज्य विस्तार की कहानी ऐसी है कि वो साम्राज्य विस्तार कम करना चाहता है और विद्रोह ज़्यादा दबाना चाहता है। यानी कि विद्रोह दबाते हुए उसको साम्राज्य विस्तार करने का मौका मिला, चाहे वो गक्खर प्रदेश हो, चाहे वो मालवा की नीति हो, चाहे वो बंगाल हो। देखो 1540 कन्नौज बिलग्राम के युद्ध में ये तो जीत चुका है दिल्ली आगरा। 1541 में गक्खर प्रदेश पे आक्रमण करता है और गक्खर प्रदेश पे आक्रमण इसलिए करता है क्योंकि गक्खर जो जनजाति है ये हुमायूं के साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार रखते हैं, हुमायूं के प्रति मैत्री भाव रखते हैं, इसीलिए गक्खरों पर आक्रमण किया। अपने बड़े लड़के कुतुब खां और खबास खां को भेजा, ठीक है, और जलाल खां, ये तीनों लड़के गए हैं और तीनों ने गक्खर प्रदेश को जला के राख कर दिया। जिन लोगों ने विद्रोह किया था सबको मार दिया, लेकिन गक्खरों को अंतिम रूप से परास्त नहीं कर पाया, जितना हो पाया उतना कर दिया, ठीक है। तो 1541 में गक्खर प्रदेश की विजय, ठीक है। उसके बाद देखो 1542 सबसे बड़ी चुनौती दी मारवाड़ के मालदेव ने। मारवाड़ में इस समय मालदेव है, मेड़ता में बीरमदेव है और मेवाड़ में उदय सिंह है, जो एक 12 साल का बच्चा है। अब मालदेव और शेरशाह सूरी, इनकी कहानी बड़ी ज़बरदस्त है, इनकी कहानी समझो आपको मज़ा आएगा। तो इनकी कहानी में दोस्तों ये है कि जो अपना मालदेव है, जब शेरशाह सूरी कन्नौज का युद्ध लड़ रहा था 1540 में, तो मालदेव ने हुमायूं की मदद की थी और शेरशाह सूरी ने बोला था जिस दिन मैं हुमायूं को हरा के बाहर कर दूंगा सबसे पहले मेरा अटैक मालदेव पर होगा, ठीक है। अब हुमायूं हार चुका है और मालदेव स्वतंत्र है। मालदेव के पास भी गया था हुमायूं, हुमायूं मालदेव के पास भी गया। मालदेव ने हुमायूं को कुछ दिन रखा, लेकिन एक पत्र आया शेरशाह सूरी का। शेरशाह सूरी ने कहा कि छोड़ दो या फिर हुमायूं को कैद कर लो या फिर मार के हमारे पास भेज दो। लेकिन ये हुमायूं का दोस्त था। राजपूतों ने मुगलों से बहुत अच्छी दोस्ती निभाई, तो मालदेव ने कैद नहीं किया। मालदेव ने कहा कि छोड़ दे रहे हैं। हुमायूं को छोड़ा और हुमायूं यहाँ से भाग गया। तो मालदेव से दुश्मनी हो गई। किस बात से? इस बात से कि भाई मालदेव ने हुमायूं को कैद क्यों नहीं किया या फिर हमारे पास क्यों नहीं भेजा, इस बात से मालदेव की दुश्मनी हो गई। मालदेव ने मेवाड़ से सहायता मांगी, मेड़ता से सहायता मांगी, लेकिन राजपूतों की दुश्मनी, राजपूतों की पुश्तैनी दुश्मनी, आपस में लड़ाई। तो मालदेव पर अब अटैक करेगा। तो देखो 1542 में पहला अटैक करा, लेकिन मालदेव ने अच्छी खासी लड़ाई की और वापस भेज दिया, शेरशाह सूरी की सेना को वापस हरा के भेज दिया। उसके बाद लड़ाई उस समय जब ज़्यादा हुई जब इसने साम्राज्य विस्तार किया मालदेव ने। मालदेव दिल्ली से लगभग 50 मील की दूरी, यानी कि 50 मील की दूरी बची, वहाँ तक उसने साम्राज्य विस्तार कर लिया। तो अब शेरशाह सूरी को लगा कि ज़रूरी हो गया, अगर मालदेव को नहीं रोका गया तो ये तो दिल्ली पर भी आक्रमण कर सकता है। ऐसे में गुजरात ने आक्रमण कर दिया तो दिक्कत हो जाएगी, ऐसे में ये सब एक हो गए तो भी दिक्कत हो जाएगी। तो ये चालाकी काम आई किसकी? शेरशाह सूरी की। तो शेरशाह ने मालदेव पर आक्रमण किया। देखो शेरशाह वर्सेस मालदेव, ये 1545 की निर्णायक लड़ाई है। राजस्थान विजय पढ़ा रहा हूं मैं, ठीक है, राजस्थान। इस निर्णायक लड़ाई में राजपूतों ने गजब की लड़ाई की है शेरशाह से, और शेरशाह रेगिस्तान में फंस गए। ये तो रेगिस्तान में रह रहे हैं शुरू से, इन्हें पता है कि भाई कहाँ पर कौन सी समस्या आ सकती है, लेकिन ये तो बाहर का है। तो जो इनका रेगिस्तान था वहाँ पर सेना फंस गई। खाने को खाना नहीं है, दाना नहीं है, रसद पानी भेजी नहीं जा सकती, क्या किया जाए। राजपूतों ने आगे बढ़ के पूरे जितने भी अफगान सेना थी उनको मारना शुरू कर दिया। शेरशाह सूरी ने इतना खतरनाक दिमाग चलाया। शेरशाह सूरी ने ये किया कि भाई मालदेव के जो सेनापति थे उनसे अपनी तरफ एक पत्र लिखवाया। मतलब उन लोगों ने लिखे नहीं थे, मतलब अपने नाम, उनके नाम से एक पत्र लिखवाया। और उस पत्र में ये लिखा था, जैसे कि ये लिखा होगा कि भाई शेर खां हम तुम्हारे साइड आ जाते हैं और मालदेव को मार देते हैं, और ये सारे पत्र मालदेव के रूम में फिंकवा दिए जहाँ पर मालदेव था। मालदेव को सेनापतियों पे शक हो गया, ये देखो सेनापतियों पर से विश्वास उठ गया और मालदेव ने फैसला कर दिया कि मैं जोधपुर वापस जाऊंगा। मालदेव जोधपुर वापस आ गए, ये देख लो वापस जोधपुर आ गए। शेरशाह सूरी कामयाब। जैता और कुंभा दो सेनापति, राजपूत सेनापति, लगभग दस हजार, छः हजार से दस हजार सैनिक बताते हैं, आंकड़े यही आते हैं, ठीक है। तो छः हजार से दस हजार की सैनिक संख्या के साथ जैता और कुंभा इस युद्ध में अंत तक लड़े और उनकी हार कर मौत हो गई। इनका नाम नहीं चलता, लेकिन इस युद्ध में दो महानायक राजपूत सेनापति मारे गए और अपना मालदेव भाग गया हमेशा की तरह, ठीक है। उसके बाद देखो ये तो राजस्थान पर कब्जा हुआ, मारवाड़ एक बहुत बड़ा इलाका था जिस पर कब्जा हो गया। अब एक कहानी है और ये कहानी लिखी अब्बास सरवानी। अब्बास सरवानी कहते हैं कि जोधपुर जीतने के बाद जब शेरशाह सूरी वापस जा रहा था तो उदय सिंह खुद आया और अधीनता स्वीकार कर ली और उसको बहुत सारा धन दिया। लेकिन कहानी है झूठी कहानी, क्योंकि उस समय के इतिहासकार कुछ ऐसा बताते नहीं हैं, यही बताता है बस, तो जाने दो आप उस बात को, ठीक है। तो राजस्थान पर कब्जा। अब मेड़ता का जो बीरमदेव था उस पर आक्रमण किया नहीं, वो खुद चला गया और जाके उसने क्या किया, अपने आप का आत्मसमर्पण कर दिया, सरेंडर कर दिया। तो पूरा राजस्थान शेरशाह सूरी के कब्जे में 1545 तक आ गया। अगर मिलकर लड़ाई की होती तो 100% है विजय होती किसकी, राजपूतों की। लेकिन राजपूतों की दुश्मनी, खैर देखो 1542 मालवा विजय, और मालवा का इस समय कादिर शाह सुल्तान है, कादिर शाह या मल्लू खां, ये मालवा का क्या है, सुल्तान है। कादिर शाह या मल्लू खां, इससे दुश्मनी आज की नहीं है, इससे पुरानी दुश्मनी है। ये भी हुमायूं से मित्रता के भाव रखता था, मित्रता रखता था और कादिर शाह ने हुमायूं की बार बार मदद भी की और इसने अधीनता भी स्वीकार की थी। और शेर खां ने इससे कहा था कि कादिर शाह, या तो तुम हुमायूं से दूर रहो या फिर हुमायूं के खिलाफ हमारे साथ युद्ध लड़ो। नहीं माना। अब कुछ इतिहासकार जैसे के आर कानूनगो, ये बड़े बड़े इतिहासकार हैं मध्यकालीन, के आर कानूनगो हुए, अब्बास सरवानी हुए और महात्मा सरन हुए, तो इन लोगों का कहना है कि इस पर आक्रमण करने के कारण राजनीतिक और आर्थिक थे, क्योंकि मालवा राजस्थान और गुजरात के बीच में पड़ता है। देखो बहुत बड़ा इलाका है मालवा, छोटा इलाका नहीं है। तो उनका कहना है कि मालवा पर इसलिए आक्रमण करना चाहता था ताकि सीधा रास्ता मिल जाए, ठीक है। कुछ का कहना है कि खजाना बहुत था, तो आर्थिक कारण, राजनीतिक कारण, सारे कारण थे। तो कादिर शाह पर आक्रमण किया और कादिर शाह को मौत के घाट उतार दिया। 1542 में कब्जा मालवा। देखो रायसेन पर आक्रमण, मध्य भारत यानी मध्य प्रदेश इस समय रायसेन, और रायसेन का आक्रमण सबसे बड़ा और सबसे बड़ा कलंक आक्रमण है किसके लिए? शेरशाह सूरी के लिए। पूरणमल राजपूत ये यहाँ का शासक था। यहाँ पर क्या किया शेरशाह सूरी ने, यहाँ पर कुरान की झूठी कसम खाई। हुआ क्या, कुछ अमीर भाग कर गए कि भाई पूरणमल राजपूत जो है मुसलमानों पर, क्या कहते हैं उसको, मुसलमानों पर अत्याचार कर रहा है, मुसलमानों को सताता है ये, जबकि ये बात झूठ है। पूरणमल ने कहा कि नहीं, हम तो सब प्रेम से रहते हैं, लेकिन शेरशाह सूरी को आक्रमण करने का मौका चाहिए था। क्यों? क्योंकि ये भी हुमायूं के प्रति मैत्री भाव रखता था, मुगलों से दोस्ती थी राजपूतों की। देखो तो पूरणमल का जो किला था उस पर चार माह का घेरा डाला, चार माह, चार माह के घेरे में पूरणमल का किला नहीं झुका, लेकिन रसद पानी की कमी आई और पूरणमल ने समर्पण कर दिया। और पूरणमल ने कहा कि हम यहाँ से चले जा रहे हैं, किला आपके हवाले। रात को ये निकले यहाँ से। शेरशाह सूरी ने रात को राजपूतों पर पीछे से हमला किया और पूरे राजपूतों को काट डाला।
जबकि यहाँ पर इसने कुरान की कसम खाई थी कि अगर हम आत्मसमर्पण कर देते हैं तो हम पर हमला नहीं किया जाए। इसने कसम खाई थी शेरशाह सूरी ने, लेकिन शेरशाह सूरी का विश्वासघाती रूप सामने आया और पूरणमल पर पीछे से आक्रमण किया और पूरे राजपूतों को काट डाला गया और हजारों राजपूत रानियां जौहर में जल गईं। तो ये शेरशाह सूरी के जीवन पर कलंक है। शेरशाह सूरी का बड़ा लड़का कुतुब खां, उसने तुरंत आत्महत्या कर ली, अपने आप को वहीं जला लिया। कहता है कि हमारा बाप तो ऐसा गद्दार है, ऐसी विश्वासघात करता है, कुरान की झूठी कसम खाता है। तो रायसेन का किला जीता गया। उसके बाद कालिंजर अभियान। कालिंजर ये भी मध्य प्रदेश में है। मैं थोड़ा सा इसको ऊपर बना दूं, एक सेकंड। देखो कालिंजर, इस पर आखिरी आक्रमण था। अब यहाँ पे आक्रमण करने आया। कालिंजर का किला अभेद्य किला माना जाता है। इस पर घेरा डाला, इस पर गोला बारूद तोप से बौछार की जा रही है, बहुत बौछार की जा रही है। अब शेरशाह सूरी, ये ऐसा शेरशाह सूरी ये बैठा हुआ है, आजू बाजू ये पूरा क्या है, बारूद का ढेर है। अब किले की दीवार पे जब इसने गोला मारा तो भगवान जाने एक चिंगारी उछटकर आई और जो बारूद था उसमें आग लग गई और पूरा जल गया ये। लेकिन आखिरी आखिरी तक भी ये खबर आई कि साहब हम जीत गए। आखिरी आखिरी तक भी खबर आई कि साहब हम जीत गए और शेरशाह सूरी मर गया। अब शेरशाह सूरी के इधर की कहानी है ये, उधर की कहानी भी तो है। उधर की कहानी समझो, उधर की कहानी देखो अब आप। कांधार, ईरान, यहां पर हुमायूं आया था। हुमायूं यहां से आक्रमण करने आ रहा है। पंद्रह सौ बावन हुमायूं ने कांधार पर आक्रमण किया। कामरान यहाँ का शासक है। ईरानी फौज और बहुत सारी तोपों के साथ आक्रमण किया है। किले के गेट के ऊपर अकबर को ऐसा लटका दिया कामरान ने।
और हुमायूं से कहता है कि आत्मसमर्पण कर दे, नहीं तो तेरे लड़के को हम नीचे आग जल रही है उसमें गिरा देंगे। पिक्चर वाला सीन। हुमायूं ने कहा ठीक है। हुमायूं ने जान दो तोप, तोप चल रही है और हुमायूं की जितनी भी तोपें हैं उन्होंने पूरे किले को ध्वस्त कर दिया और ये जो अकबर था इसको जिंदा बचा लिया गया। देख लो, दोनों बाप बेटे मिल लिए आज। तो अकबर और हुमायूं, अब ये दोनों बाप बेटे मिल गए। कांधार को तो हरा दिया है, कामरान को तो हरा दिया और कांधार पर पंद्रह सौ बावन में हुमायूं ने फिर से कब्जा कर लिया और पंद्रह सौ पचपन भारत पर फिर से आक्रमण। इस समय शेरशाह सूरी तो मर चुका है, इस समय उसका लड़का इस्लाम शाह सूर शासक है। देखो, इसने आक्रमण तो पंद्रह सौ तिरपन से शुरू कर दिए थे, लेकिन, लेकिन जो मुख्य आक्रमण था वो पंद्रह सौ पचपन से माना जाता है। देखो अब कहानी सुनो, उत्तराधिकारों की कहानी सुनो। शेरशाह के उत्तराधिकार, शेरशाह के उत्तराधिकारी में जलाल खां, ये इस्लाम शाह सूर के नाम से सुल्तान बना, जबकि आदिल शाह को उत्तराधिकारी नियुक्त किया था खुद शेर शाह ने। आदिल शाह को जो सबसे बड़ा लड़का था वो था आदिल शाह, आदिल शाह को नियुक्त करके गया था, लेकिन जो सरदार थे और जो अमीर थे उन्होंने कहा कि ये थोड़ा ढीला है, कहते इसको बनाओ। आदिल शाह भागकर गुजरात आ गया और यहाँ से प्लानिंग कर रहा है कि कैसे इसको हटाया जाए। ये इतना क्रूर है और अपने बाप पे गया है। शेरशाह सूरी से ज़्यादा इतिहास इसका है, इस्लाम शाह सूर का। इसने क्या किया, अपने सारे भाइयों को मरवा दिया। क्यों मरवा दिया? क्योंकि ये चाहता है कि एक केंद्रीकृत शासन हो। इसको डर लगता है कि भाई मेरे अलावा कोई दूसरा व्यक्ति कहीं सुल्तान ना बन जाए भविष्य में। तो इसने कुतुब खां जो तो वो तो मर गया था, उसके बाद जितने भी भाई बचे थे इसने सबको मरवा दिया और जितने सरदार इसके खिलाफ थे सबको मरवा दिया और इसने शासन में गजब का केंद्रीकरण चालू कर दिया, सेंट्रलाइजेशन शुरू कर दिया और पूरी सत्ता को अपने हाथ में लेना इस्लाम शाह सूर ने शुरू कर दिया। बारह साल तक इसका शासन रहा। और हुमायूं की हिम्मत नहीं थी कि इससे पहले आक्रमण करे। उसको जैसे ही पता चला शेरशाह सूरी मर गया, इसने आक्रमण करना शुरू कर दिया। बारह साल तक इस्लाम शाह सूर ने बहुत अच्छे से सल्तनत को चलाया। इसके बाद इसका लड़का फिरोज शाह सूर ये बना सुल्तान। लेकिन ये ऐसा सुल्तान था कि ये बारह साल की उम्र का था। इसको मारकर इसके मामा मुबारिज खान ने आदिल शाह, मोहम्मद आदिल शाह के नाम से दिल्ली और आगरा पे कब्जा करके बादशाह की उपाधि ले ली। मोहम्मद आदिल शाह, इसने दिल्ली और आगरा पर कब्जा कर लिया, इसको मार दिया। इसी मोहम्मद आदिल शाह, इसी मोहम्मद आदिल शाह का सेनापति था हेमू, जो पानीपत का दूसरा युद्ध अभी अकबर से लड़ेगा, जिसको हम पढ़ेंगे। तो मोहम्मद आदिल शाह ने दिल्ली आगरा पर कब्जा करा। उसके बाद क्या हुआ देखो, दिल्ली आगरा पे कब्जा कर लिया, दिल्ली आगरा, और वहां से आया चुनारगढ़ विजय के लिए। तो इसका एक बहनोई है सिकंदर शाह सूर। तो सिकंदर शाह ने पंजाब से आके दिल्ली तक कब्जा कर लिया। अब दिल्ली से लेके चुनारगढ़, यहाँ पर किसका कब्जा है? आदिल शाह का। और पंजाब से लेके दिल्ली तक किसका कब्जा है? यहाँ पर कब्जा है सिकंदर शाह सूर का। 1555 तक की ये घटना है। इसी 1555 में जो सूर साम्राज्य था वो पांच भागों में बट गया। बंगाल अलग हो गया, ठीक है, दिल्ली आगरा अलग, चुनारगढ़ अलग, पंजाब अलग, जौनपुर में अलग सत्ता चलने लगे। तो देखो हुआ क्या, इसी समय हुमायूं ने आक्रमण किया सिकंदर शाह सूर पर और 1555 में सिकंदर शाह सूर को मौत के घाट उतार दिया और दिल्ली आगरा पर कब्जा कर लिया। दिल्ली आगरा पर कब्जा करने के बाद हुमायूं दीन पना पुस्तकालय की सीढ़ी चढ़ रहा था, दीन पना पुस्तकालय की सीढ़ी चढ़ रहा था। उस सीढ़ी चढ़ते हुए ऐसा धक्का लगा कि गिरा और सर की एक आध हड्डी टूटी और मर गया। इस पर इतिहासकार तंज कसते हैं। इतिहासकार कहते हैं कि हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाता रहा, वो लड़खड़ाते लड़खड़ाते ही उसकी मौत हो गई। ठीक है, देखो तो हुमायूं की मौत हो गई और इधर अकबर चौदह साल का है।
ऊपर जा नहीं सकता, मदद मांग नहीं सकता किसी से, कामरान को कांधार वापस दिया है, ठीक है, इधर आ नहीं सकता। क्यों? क्योंकि चुनारगढ़ से वापस आकर हेमू ने दिल्ली और आगरा पर कब्जा कर लिया और खुद ने विक्रमाजीत की उपाधि ले ली। विक्रमाजीत हुमायूं, सॉरी हेमू। लेकिन इतना वफादार है, इसने अपने आप को बादशाह घोषित नहीं किया। चाहता तो मार देता इसको आदिल शाह को, लेकिन नहीं मारा। क्यों? ईमानदार बनना है इनको, शुरू से आदत है ना गुलामी करने की। और हेमू ने दिल्ली का, दिल्ली आगरा पर कब्जा कर लिया। यहाँ तक अपनी कहानी पहुंची है। अब अकबर के पास कोई रास्ता नहीं है कि वो कहाँ जाए, इधर आक्रमण कर नहीं सकता, इधर आ नहीं सकता। अब अकबर के ऊपर ये डिपेंड करता है, और इस समय बैरम खां अकबर का संरक्षक और उस्ताद दोनों हैं। अब क्या होता है ये नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। अब फैक्ट की बारी है। देखो फैक्ट, अब फैक्ट की बारी। आज की क्लास का सबसे बड़ा फैक्ट है बंगाल का। देखो ये बंगाल है, बंगाल, बंगाल का विद्रोह हुआ था 1542 को। सिंध और मुल्तान ये 1541 को जीता था शेरशाह सूरी ने, और ये 1542 का, ठीक है। बंगाल में विद्रोह हुआ, ठीक। बंगाल में जब विद्रोह हुआ तो शेरशाह सूरी खुद आया और उसने इसको 19 उपभागों में बांटा। 19, इस 19 उपभाग को अमीन ए बंगला एक मुख्य अधिकारी के नाम छोड़ दिया। मुख्य अधिकारी उसका नाम था अमीन ए बंगला। इसमें होता क्या था कि ये जो प्रांत बनाए गए हैं इसमें एक एक अधिकारी रहेगा और इन अधिकारियों के पास पावर होगी लेकिन सेना नहीं होगी। और मुख्य प्रबंधक जो है अमीन ए बंगला, इस समय वो बना था काजी खजिलात।
पहला अमीन बंगला कौन बना था? काजी खजीलात। तो इसमें होता यह है कि जो अधिकारी होता है उसके पास अधिकार होते हैं लेकिन सेना नहीं होती। इसके पास सेना है लेकिन कोई अधिकार नहीं है। ऐसे करके हमेशा के लिए बंगाल की दिक्कत शेरशाह सूरी ने खत्म कर दी। इसके बाद देखो, कालिंजर उसका अंतिम साम्राज्य विस्तार के लिए अंतिम आक्रमण किस पर किया था उसने? कालिंजर पर। और कालिंजर के जो राजा था वो था कीर्तिमान सिंह या कीर्ति सिंह। ठीक है, ये मैं बताना भूल गया था, ये आप ध्यान रखना। जीटी रोड की बात करें तो ये बंगाल का सोनार गांव जो है आजकल बांग्लादेश में चला गया है, ये सोनार गांव से लेके पेशावर तक, इसकी लंबाई आप देख लेना, मुझे लंबाई का पता नहीं है कितना है। ये जीटी रोड शेरशाह सूरी ने बनवाया था, इसे ग्रांड ट्रंक रोड या शेरशाह सूरी मार्ग कहते हैं। उसके अलावा आगरा से बुरहानपुर एक सड़क बनवाई थी उसने, ठीक है, मुल्तान से लाहौर एक सड़क बनवाई थी, और एक सड़क आगरा से लाहौर, ऐसी चार सड़कें बनवाई थी जिसमें सबसे बड़ी सड़क पेशावर से सोनार गांव था। फिर शासन प्रशासन पढ़ेंगे तो बाकी की चीज़ें डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी जो फैक्ट है मैं वो बता दूं आपको। देखो, जो रुपया वाला कंसेप्ट है वो शेरशाह सूरी लेके आया था, और इसकी मुद्रा इतनी अच्छी मुद्रा मानी जाती थी और इतना जो मतलब आंकड़ा था वो इतना परफेक्ट माना जाता था कि इस पर जॉन कीन स्मिथ जो आधुनिक इतिहासकार हैं उनका कहना है कि वो अंग्रेज़ों की आधार बनी वो मुद्राएं अंग्रेज़ों तक चलती रहीं। ठीक है, इसने जो सिक्का चलाया था वो था 178 ग्रेन का, ठीक है, और इसे रुपया कहा जाता था, ये आप ध्यान रखना। बाकी हम साम्राज्य विस्तार तो पढ़ चुके हैं और बाकी सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं। जब प्रशासन और शेरशाह सूरी के समस्याएं ये सब पढ़ेंगे तब हम और डिटेल में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करना। पानीपत का दूसरा युद्ध बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। जय हिंद।